Hi everyone, welcome to my channel. I hope आप सब ठीक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे, और अगर ऐसा नहीं है तो रखना शुरू कर दीजिए। तो फिर चलिए थोड़ी सी स्टोरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें जो हमारा वांगची है वो अल्फ़ा है, बाईस साल का है और उसने अभी अभी बिजनेस वर्ल्ड में कदम रखा है। इसके अलावा जो हमारा विंग है वो तीस साल का है, ओमेगा है और साथ में एक डॉक्टर है, कार्डियोलॉजिस्ट। ये तो थी कुछ ज़रूरी बातें। चलिए अब स्टोरी स्टार्ट करते हैं। तो कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है हमारे विंग को, जो कि फ़ोन पर बात कर रहा है। बहुत ही गुस्से में है, बोल रहा है, नहीं सर मैं नहीं आ सकता, मैंने बोला ना मैंने अभी काम छोड़ दिया है, मैं नहीं आऊँगा, मुझे नहीं करनी कोई सर्जरी वर्जरी, नहीं आना है मुझे। दूसरा इंसान बोल रहा है, Doctor weiwuxian आप शायद भूल रहे हैं, आप एक डॉक्टर हैं, आपको आना होगा, एक पेशेंट की जान खतरे में है। विंग बोलता है, देखिए सर, इस पूरी दुनिया में मैं एक अकेला डॉक्टर नहीं हूँ और मुझे अच्छे से पता है आपके पास डॉक्टरों की कमी नहीं है, तो प्लीज़ मुझे फोर्स मत कीजिए, मैं नहीं आना चाहता। अब वो इंसान बोलता है, weiwuxian तुम भूल गए हो क्या, ये सर्जरी सिर्फ तुम ही कर सकते हो। विंग बोलता है, पर सर मैं नहीं करना चाहता। दूसरा इंसान बोलता है, अच्छा देखो विंग, सेवर प्रोसीजर सिर्फ तुम कर सकते हो, तुम जानते हो ना, तुमने जब भी किया है तुम सक्सेसफुल रहे हो, दो हज़ार से ज़्यादा सर्जरी कर चुके हो तुम, कभी फेल नहीं हुए हो, प्लीज़ मान जाओ ना। विंग बोलता है, प्लीज़ सर मैंने काम छोड़ दिया है, अब मैं सर्जरी नहीं कर सकता, मेरे हाथ कांपते हैं स्कैल्पिन पकड़ते हुए, नहीं कर सकता मैं, प्लीज़ मुझे फोर्स मत कीजिए। वो इंसान कुछ बोलने वाला होता है तभी विंग फ़ोन काट देता है। अब विंग किचन में जाता है, फिर पानी पीता है। पानी पीते हुए वो फ़ोन को देखता है, फिर उसे गुस्सा आता है और फ़ोन को फेंक के मारता है। फिर वो ज़ोर से चिल्लाता है। उसके बाद वो पानी पीता है, फिर उस गिलास को भी ज़ोर से फेंक के मारता है। उसके बाद वो रूम में जाता है, फिर अपने बालों को पकड़कर खींचता है, फिर बोलता है, वो, वो मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हैं, मैं, मैं, मैं नहीं करना चाहता। रोज़ रोज़ मुझे कॉल करते हैं, मैं कितनी बार नंबर चेंज कर चुका हूँ पर पता नहीं इन्हें मेरा नंबर कैसे मिल जाता है, क्या करूँ मैं इन सब का। अब वो बेड पे आधा लेट जाता है। अब दूसरी तरफ उस इंसान को दिखाया जाता है जिससे अभी विंग फ़ोन पे बातें कर रहा था। वो इंसान बड़ा दुखी होकर अपने सामने बैठे हुए इंसान को बोलता है, सॉरी वो नहीं माने। मिस्टर जियांग वो कैसे नहीं माने, ये उनका काम है, वो कैसे मना कर सकते हैं अपने काम से। तो ये जो इंसान अभी विंग से फ़ोन पर बातें कर रहा था ये जियांग फेंगमियान है, ठीक है। तो अभी जियांग फेंगमियान अपने सामने बैठे हुए इंसान को बोलता है, देखिए ये उनका काम था, अब उन्होंने ये काम छोड़ दिया है, तो प्लीज़ आप मुझे फोर्स मत कीजिए क्योंकि मैंने उन्हें बहुत मनाने की कोशिश किया पर वो नहीं माने। अब वो दूसरा इंसान सैड होकर बोलता है, मिस्टर जियांग मुझे एक बात बताइए, अगर इस ऑपरेशन को कोई और डॉक्टर करता है तो इस ऑपरेशन के सक्सेसफुल होने के कितने परसेंट चांस हैं? जियांग फेंगमियान बोलते हैं, हम्म, अगर इस सर्जरी को कोई और डॉक्टर करता है तो इसके सक्सेस होने के सिर्फ दस परसेंट चांस हैं। ये सुनकर उस इंसान की आंखें बड़ी हो जाती हैं। वो बोलते हैं, क्या सिर्फ सिर्फ दस परसेंट चांस, और अगर इसे Doctor weiwuxian करते हैं तो? जियांग फेंगमियान बोलता है, हम्म, अगर Doctor weiwuxian करते हैं तो इसके सक्सेस होने के नब्बे परसेंट चांस है। अब ये सुन करके वो दूसरा इंसान खड़ा ही हो जाता है, बोलते क्या? एक मिनट मिस्टर जियांग, क्या आप मुझे पागल समझते हैं? आप ये क्या बोल रहे हैं? अगर इस सर्जरी को कोई और डॉक्टर करता है तो इसके सक्सेस होने के सिर्फ दस परसेंट चांस है, और अगर इसे Doctor weiwuxian करते हैं तो नब्बे परसेंट। ऐसा कैसे हो सकता है? क्या Doctor weiwuxian के हाथों में कोई जादू है? हम्म, मैं नहीं मानता। यकीनन आप मुझे पागल बना रहे हैं। देख लेना, मैं अपनी वाइफ को ठीक करके रहूँगा। मैं उसे किसी बड़े हॉस्पिटल में लेकर जाऊँगा जहाँ पर डॉक्टर बहाने नहीं बनाएंगे सर्जरी ना करने के। आपको, आपको तो बस अपने हॉस्पिटल की रेपुटेशन की पड़ी हुई है। बस यही डर है कि कहीं सर्जरी सक्सेसफुल ना हुई, पेशेंट मर गया तो आपके हॉस्पिटल की इमेज ख़राब हो जाएगी, है ना? मैं अच्छे से जानता हूँ। हम्म, मैं लेकर जा रहा हूँ अपनी वाइफ को। ऐसा बोलकर वो इंसान उठकर भाग जाता है। उस जाते हुए इंसान को देखकर जियांग फेंगमियान हंसता है, फिर बोलता है, ओह लगता है ये Doctor weiwuxian को नहीं जानता, शायद कभी न्यूज़ नहीं सुनी होगी। खैर जाएगा कहाँ, घूम फिर कर यहीं आएगा। तो अब मैं बताती हूँ उस इंसान के बारे में जो कि अभी यहाँ से गुस्से में गया है। वो क्यों गया है ये बताती हूँ, ठीक है। वो इंसान गुस्से में इसीलिए गया है क्योंकि जियांग फेंगमियान ने उसके मुंह पे उसे मना कर दिया है कि उसकी वाइफ का ऑपरेशन इस हॉस्पिटल में नहीं हो सकता क्योंकि उसके सक्सेसफुल होने के सिर्फ दस परसेंट चांस है और वो कोई रिस्क नहीं ले सकते क्योंकि उन्हें पता है कि weiwuxian के अलावा अगर कोई और डॉक्टर उसकी वाइफ की सर्जरी करता है तो वो पक्का फेल होनी है, इसीलिए वो रिस्क नहीं लेना चाहते। वो चाहते हैं कि अगर ये सर्जरी हो तो सिर्फ weiwuxian के हाथों, उसके अलावा किसी और के हाथों नहीं। बस इसीलिए जियांग फेंगमियान चाहते हैं कि ये सर्जरी weiwuxian के हाथों हो ताकि उसकी वाइफ बच जाए, उसे छोड़कर ना जाए। अब बताओ, जियांग फेंगमियान तो उसकी भलाई के बारे में सोच रहे हैं और वो इंसान अपनी अकड़ में है। अरे यार, मैं कितनी देर से वो इंसान वो इंसान कर रही हूँ, उसका नाम ही बता देती हूँ, ठीक है। उस इंसान का नाम है मेंग याओ और उसकी वाइफ का नाम है किंसू। अरे अरे, अब हम जियांग फेंगमियान, किंसू और मेंग याओ इन तीनों को यहीं पर छोड़ देते हैं और हमारे प्यारे से वांगची के पास चलते हैं। हम्म, तो अब हमारे प्यारे से वांगची को दिखाया जाता है। वांगची जो कि अपने अंकल लैन चिरैन से फ़ोन पर बातें कर रहा है, बोल रहा है अंकल वो नहीं माने, बोल रहे हैं कि नहीं यहाँ पर नहीं हो सकता, उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया है, अब मैं क्या करूँ अंकल, क्या मैं इटली चला जाऊँ? उसके अंकल बोलते हैं हाँ वांगची, एक बार वहाँ पर भी जाकर देख लो, बस वही कंट्री रह गई है, उसके बाद अपने चाइना वापस आ जाना, ठीक है। वांगची बोलता है काश अंकल इटली में हमारा काम हो जाए, शिचैन का जल्दी से ठीक हो जाए, अब मुझसे उनकी ऐसी हालत देखी नहीं जा रही। लैन चिरैन बोलते हैं सब ठीक होगा वांगची। वांगची बोलता है हम्म, अब ये फ़ोन रख देते हैं। तो अभी थोड़ा सा वांगची के बारे में बताती हूँ, ठीक है। वांगची जो है वो काफ़ी ज़्यादा चुलबुला शरारती है, उसे मौज मस्ती के अलावा और कुछ दिखता ही नहीं है। वांगची की फैमिली में है उसके अंकल लैन चिरैन, जिन्होंने वांगची को बिगाड़ कर रखा हुआ है।
और हाँ, वांगजी का एक बिग ब्रदर भी है लैन शिचैन, जो कि वांगजी को कभी सुधरने नहीं देता। वो वांगजी से बहुत प्यार करता है और वांगजी भी अपने बिग ब्रदर से बहुत प्यार करता है। खैर, अभी एक महीने पहले वांगजी के बिग ब्रदर लैन शिचैन की तबीयत ख़राब हुई थी। खैर, अभी एक महीने पहले लैन शिचैन अपने ऑफिस रूम में बेहोश हो गए थे। उसके बाद से उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। वो एक हार्ट पेशेंट है। वांगजी जो कि बहुत ज़्यादा डरा हुआ है अपने भाई को लेकर, क्योंकि उसके भाई का इलाज कोई ऐसा वैसा Doctor नहीं कर सकता। उन्हें एक स्किलफुल Doctor चाहिए, एक मंझा हुआ Doctor जो कि गारंटी दे सके कि हाँ, ये इंसान हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। पर वांगजी को आज तक वो इंसान मिला ही नहीं। वांगजी ने हर कंट्री के बड़े हॉस्पिटल में पता किया, पर हर जगह से उसे एक ही शब्द सुनने को मिला, वो था नहीं। अभी वांगजी इटली जाएगा अपने भाई को लेकर और वहाँ पर भी पता करेगा। तो अब यहाँ से सीधा एक हफ्ते बाद का सीन दिखाया जाता है। वेइंग जो है वो अपने रूम में बेड पे लेटा हुआ है बिना कपड़ों के। वो हीट में है। उसने मेडिसिन भी ली है पर कोई असर नहीं हुआ क्योंकि लेट हो गया लेने में। खैर, दूसरी तरफ वांगजी को दिखाया जाता है। वांगजी जो कि जियांग फेंगमियान के सामने बैठा हुआ है और उसे बोल रहा है, देखिए मैं इटली गया था, मुझे वहाँ से सुनने को मिला कि इस हॉस्पिटल में Doctor weiwuxian काम करते हैं और वो ही एक इकलौते ऐसे Doctor हैं जो कि सर्जरी को कर सकते हैं, क्योंकि उन्होंने 2000 से भी ज़्यादा सर्जरी परफॉर्म किया है और वो हर बार सक्सेसफुल रहे हैं। तो प्लीज़ मुझे बताइए वो कहाँ रहते हैं। जियांग फेंगमियान बोलता है, जी हाँ, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, उन्होंने 2000 से ज़्यादा सर्जरी परफॉर्म किया है और वो हर बार सक्सेसफुल रहे हैं। आज तक उनका कोई ऑपरेशन फेल नहीं हुआ। वांगजी बोलता है, हाँ मैंने सुना है उनके बारे में, तो क्या प्लीज़ आप उन्हें एक बार बुला सकते हैं? जियांग फेंगमियान बोलता है, देखिए अब वो यहाँ पर काम नहीं करते। वांगजी बोलते क्या? फेंगमियान बोलते हैं, हाँ Doctor weiwuxian अब यहाँ पर काम नहीं करते, उन्होंने ये काम छोड़ दिया है। वांगजी बोलते हैं, पर ऐसा ऐसा क्यों हुआ? मेरा उनसे मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वो कहाँ पर रहते हैं? फेंगमियान बोलता है, नहीं मैं आपको नहीं बता सकता। तभी एक इंसान अंदर चलकर आता है, फिर बोलता है, अरे फेंगमियान क्यों नहीं बता सकते? देख नहीं रहे मेरा नेफ्यू कितना ज़्यादा परेशान है। उस इंसान को देखकर फेंगमियान खड़ा हो जाता है, फिर बोलता है, अरे चिरैन तुम? चिरैन बोलता है, हाँ। फेंगमियान बोलता है, तुम इतने दिनों बाद यहाँ पर कैसे? चिरैन बोलता है, क्यों आ नहीं सकता क्या? क्या मैंने कोई आकर गलती कर दी? फेंगमियान बोलता है, नहीं यार गलती क्या कर दी, तू तो मेरा दोस्त है, जब मन चाहे तब यहाँ पर आ। चिरैन बोलता है, सच में? फेंगमियान बोलता है, हाँ। अब ये दोनों एक दूसरे को हक करते हैं, उसके बाद बैठ जाते हैं। फिर वांगजी जो है वो अपने अंकल चिरैन को सब कुछ बताता है Doctor weiwuxian के बारे में कि उन्होंने काम छोड़ दिया है, अब वो कहाँ पर हैं, ये अंकल फेंगमियान बता नहीं रहे हैं। अब अंकल चिरैन जो है वो फेंगमियान की क्लास लगाते हैं, बोलते हैं तू मेरा दोस्त है यार, मुझसे भी गद्दारी करेगा, मुझे नहीं बताएगा Doctor weiwuxian के बारे में। अब फेंगमियान बेचारा हार मान लेता है और अपने दोस्त को बताने लगता है कि Doctor weiwuxian जो है वो बाशन सरन के ग्रैंडसन है। ये सुनकर लैन चिरैन हाँ में सर को हिलाते हैं, बोलते हैं अच्छा क्या इसका मतलब weiwuxian कांगसे का बेटा है? फेंगमियान हाँ में सर को हिलाते हैं, फिर बोलते हैं हाँ, weiwuxian वी चांगसे और कांगसे का बेटा है, पर तुम तो जानते हो पाँच साल पहले वो दोनों इस दुनिया को छोड़कर चले गए। उसके बाद से weiwuxian अपनी ग्रैंड मदर के साथ रहने लगा, बाशन सैरन के साथ। पर अभी दो महीने पहले बाशन सैरन भी weiwuxian को अकेला इस दुनिया में छोड़कर चली गई। चिरैन बोलता है क्या बाशन सैरन अब इस दुनिया में नहीं है? फेंगमियान हाँ में सर को हिलाता है। चिरैन बोलते हैं पर ये सब हुआ कैसे? फेंगमियान बोलता है वो उन्हें हार्ट अटैक आया था, उस टाइम पर वो घर पे अकेली थी, वूशियान हॉस्पिटल में था, सर्जरी में बिजी था। उन्होंने काफ़ी बार कॉल भी किया वूशियान को, पर क्योंकि वूशियान का फ़ोन साइलेंट था तो उसे पता नहीं चला और इसी तरह से देर हो गई। और जब चार घंटे बाद वूशियान फ्री हुआ तब उसने अपना फ़ोन चेक किया और तब उसे पता चला कि उसकी ग्रैंड मदर ने उसे कितने सारे कॉल किए हैं। फिर वूशियान ने अपनी ग्रैंड मदर को कॉल किया पर उन्होंने उठाया नहीं, जिस वजह से वूशियान डर गया। उसके बाद वूशियान घर गया। घर जाने के बाद पता चला कि क्या हुआ है और फिर उसके बाद से वूशियान टूट गया, बुरी तरह से टूट गया, क्योंकि उसकी एक ग्रैंड मदर ही तो थी उसके पास और वो भी उसे छोड़कर चले गई, और वो भी उसी की गलती की वजह से। वूशियान को लगता है कि अगर वो उस दिन अपनी ग्रैंड मदर का फ़ोन उठा लेता तो शायद उसकी ग्रैंड मदर आज उसके साथ होती। इसीलिए वूशियान अपनी ग्रैंड मदर की मौत का जिम्मेदार खुद को मानता है। उसे लगता है कि वो सब कुछ उसकी वजह से हुआ है। और बस फिर क्या था, उसे अपने काम से नफरत हो गई, उसने ये काम छोड़ दिया। उसके बाद से आज तक वूशियान हॉस्पिटल नहीं आया है। चिरैन और वांगजी दोनों ही बड़ी ध्यान से फेंगमियान की बातें सुन रहे थे। उन दोनों को ही बुरा लग रहा था Doctor weiwuxian के लिए। खैर अब चिरैन बोलते हैं तो weiwuxian कहाँ रहता है? फेंगमियान बोलते हैं उसने घर बदल लिया है, अब वो उस घर में नहीं रहता जहाँ पर उसकी ग्रैंडमा उसके साथ रहती थी। उसे ऐसे लगता है कि अगर वो उस घर में रहेगा तो उसे उसकी ग्रैंडमा की याद आएगी, इसीलिए उसने अपने लिए एक नया अपार्टमेंट खरीदा है, वहीं रहता है वो। चिरैन बोलते हैं और वो कहाँ पर है? फेंगमियान बोलते हैं उसका तो मुझे भी नहीं पता। अब एक लड़का दौड़ते हुए अंदर आता है, फिर बोलता है वांग जी शीचैन कहाँ पर है? तुम्हें पता भी है पिछले एक महीने से मैं उसे बुरी तरह से ढूंढ रहा हूँ, मैंने कितने कॉल भी किया उसे, वो मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रहा है, कहाँ पर है वो? उस इंसान को देखकर फेंगमियान बोलते हैं जियांग चेंग तुम, क्या हुआ है तुम्हें और तुम इतने डरे हुए क्यों लग रहे हो? तो ये इंसान और कोई नहीं हमारा जियांग चेंग है, जो कि अभी तीस साल का है, एक अल्फ़ा है और साथ में ऑर्थोपेडिक है, और वो भी जियांग हॉस्पिटल में। इसके अलावा अब थोड़ी सी शीचैन के बारे में बात कर लेते हैं। शीचैन जो है वो पच्चीस साल का है, एक ओमेगा है और साथ में एक बिजनेसमैन है। इसके अलावा जियांग चेंग और शीचैन एक दूसरे से प्यार करते हैं और इन दोनों के प्यार के बारे में सिवाय वांगजी के और किसी को नहीं पता है। हाँ एक और इंसान है जियांग चैंग का दोस्त। और वो दोस्त कौन है वो बाद में पता चलेगा। तो अब फिर से कहानी में घुसते हैं, ठीक है। जियांग चैंग बोलता है डैड वो मैं मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, वांगजी तुम बताओ ना कहाँ है शीचैन। अब वांगजी जो है वो सब कुछ बता देता है शीचैन के बारे में जियांग चैंग को। अब ये सब सुनने के बाद जियांग चैंग बोलता है वांगजी को, वांगजी तुम पागल हो गए हो क्या, तुमने पहले क्यों नहीं बताया, इतना सब कुछ हो गया और मुझे पता भी नहीं है। अब फेंगमियान बोलता है जियांग चैंग तुम कैसे जानते हो शीचैन को। अब जियांग चैंग जो है वो सबको बता देता है कि मैं उससे प्यार करता हूँ, वो भी मुझसे प्यार करता है वगैरह वगैरह। अब थोड़ी देर तक ये सब के सब शांत बैठे रहते हैं। फिर जियांग चैंग बोलता है मुझे मुझे पता है मुझे क्या करना है, मैं मैं जा रहा हूँ। ऐसा बोलकर जियांग चैंग उठकर जाने लगता है। तभी फेंगमियान बोलते हैं तुम विंग के पास जा रहे हो? चैंग बोलता है हाँ मैं उसी के पास जा रहा हूँ। फेंगमियान बोलते हैं जियांग चैंग तुम तो जानते हो ना विंग को, वो कभी नहीं मानेगा इस सर्जरी के लिए। जियांग चैंग बोलता है नहीं डैड मैं मैं उसे मना लूँगा, कुछ भी करूँगा पर उसे मना लूँगा। मैं मैं शीचैन से बहुत प्यार करता हूँ और मैं उसे ऐसे ही नहीं जाने दे सकता, मैं उसे कुछ भी नहीं होने दूंगा, मैं मैं बचा लूँगा उसे। विंग मान जाएगा जब उसे पता चलेगा कि इंसान कौन है। ऐसा बोलकर चैंग जाने लगता है। तभी वांगजी खड़ा होता है, फिर बोलता है चैंगा रुकिए मैं भी आपके साथ आ रहा हूँ। अब ये दोनों चले जाते हैं। अब फेंगमियान बोलता है बस वो मान जाए। चिरैन बोलता है हाँ काश सब कुछ ठीक हो जाए। अब हमारे प्यारे से विंग को दिखाया जाता है। विंग जो कि बेड पे बैठा हुआ है और उसे अभी थोड़ा सा ठीक लग रहा है क्योंकि उसने खुद को इंजेक्शन लगाया है, क्योंकि दवाइयों का असर तो हो ही नहीं रहा था इसीलिए इंजेक्शन लगाना पड़ा। खैर अभी विंग को भूख लगी है पर उसका खाना बनाने का मन ही नहीं कर रहा। वो सोच रहा है क्या करे। अब थोड़ी देर बाद वो अपना मन मार के खड़ा हो ही जाता है, फिर अपने लिए नूडल्स बनाता है, फिर उन्हें खाता है। अब दूसरी तरफ जियांग चैंग और वांगजी को दिखाया जाता है जो कि गाड़ी में बैठे हुए हैं। जियांग चैंग जो कि गाड़ी चला रहा है और साथ में विंग को कॉल कर रहा है, पर विंग का फ़ोन लग ही नहीं रहा। अब बेचारे जियांग चैंग को कौन बताए कि विंग ने अपना फ़ोन फेंक के मारा था। खैर अब जियांग चैंग जो है वो वांगजी को बोलता है देखो तुम तुम इस नंबर पे कॉल करो अपने फ़ोन से। वांगजी चैंग को देखता है, फिर बोलता है हाँ मैं मैं करता हूँ। अब वांगजी अपनी जेब से अपना फ़ोन निकालता है, फिर जियांग चैंग से नंबर लेता है, फिर कॉल करता है और फिर थोड़ी देर बाद बोलता है नहीं लग रहा। चैंग बोलता है नहीं लग रहा, क्या हुआ उसे, उसका फ़ोन क्यों नहीं लग रहा है, कहीं ऐसा ना हो हम उसके घर जाएं और वो घर पर ही ना मिले। हो गॉड विंग प्लीज़ घर पे रहना। अब सीधा थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। विंग जो कि शावर लेके आया है, सोफे पे बैठा हुआ है और उसकी नज़रें नीचे फर्श पर पड़े हुए फ़ोन के टुकड़ों पर है। जी हाँ, विंग ने अपने फ़ोन के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं, जिन्हें उठाने का भी विंग का मन नहीं कर रहा और अभी वो यही सोच रहा है कि वो उठाए या फिर ना।
खैर, अब डोरबेल बजती है, जिसके बाद से विंग मुंह बना लेता है, फिर दुखी होकर बोलता है, क्या यार अब कौन आ गया। अब विंग जाता है, डोर ओपन करता है, फिर देखता है कौन है, जो भी है। विंग उसे नहीं जानता, इसीलिए विंग उससे पूछता है, जी हाँ, क्या मैं आपको जानता हूँ? अब वो इंसान जो कि डोर पे खड़ा हुआ था वो अपनी पलकों को झपकाता है, फिर बोलता है, हाँ वो मैं वांगजी चैंगा के साथ आया हूँ। विंग बोलता है, चैंगा, क्या तुम जियांग चैंग की बात कर रहे हो? अब ये सुनकर वो इंसान जो कि हमारा प्यारा सा वांगजी है वो हाँ में सर को हिलाता है। विंग बोलता है, ओह तो कहाँ है जियांग चैंग? अब ये सुनकर के वांगजी कुछ सोचता है, क्या देखते हैं चलो। वांगजी जो कि गाड़ी में बैठा हुआ था, जियांग चैंग वांगजी को बोल रहा था, अच्छा तो तुमने शिनचैन की सारी रिपोर्ट्स ले ली ना? वांगजी बोलता है, उप्स गा वो तो मैंने नहीं ली, वो मैं जल्दी में था ना इसीलिए भूल गया। अब ये सुनकर के जियांग चैंग गुस्से में बोलता है, वांगजी मैं तुम्हारा क्या करूं, तुम्हारा ध्यान कहाँ रहता है, तुम्हें नहीं पता क्या हम कहाँ जा रहे हैं, वहाँ पर शिनचैन की रिपोर्ट्स की ज़रूरत पड़ेगी, तुम इतने लापरवाह कैसे हो सकते हो, अब क्या करूँ मैं तुम्हारा, हम लगभग पहुँच गए हैं और शायद अब मुझे तुम्हें ये बताने की ज़रूरत नहीं होगी कि हमने यहाँ तक पहुँचने में पूरे दो घंटे लगाए हैं। अब तुम खुद ही सोचो, तुम रिपोर्ट्स भूल चुके हो, अब अगर हम उन्हें लेने जाएंगे तो हमारे दो घंटे और लग जाएंगे। वांगजी बोलता है, सॉरी का वो मुझे याद नहीं रहा, मुझे माफ़ कर दो प्लीज़। चैंग गुस्से में बोलता है, मेरे माफ़ करने से क्या सारी रिपोर्ट्स यहाँ पर आ जाएंगी? वांगजी चुप हो जाता है, कुछ नहीं बोलता। अब चैंग बोलता है, अच्छा चलो हम एक काम करते हैं, मैं विंग के घर जाने के बाद ये गाड़ी तुम्हें दे दूंगा, उसके बाद तुम ये गाड़ी लेकर हॉस्पिटल जाना रिपोर्ट्स लाने, तब तक मैं भी विंग से बातें कर लूँगा, उसे मनाने की कोशिश करूँगा, ठीक है? वांगजी बोलता है, पर कहा मुझे इस रास्ते का नहीं पता है, मैं पहली बार इस रास्ते से आया हूँ। चैंग बोलता है, कोई बात नहीं, मैप लगा लेना। वांगजी बोलता है, उसमें मुझे कुछ भी समझ नहीं आता, मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ। और इसके अलावा सबसे बड़ी और ज़रूरी बात, मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है, मतलब बनवाया है पर अभी नहीं है। ये सुनकर के जियांग चेंग अपना सर पीटता है, फिर बोलता है, मैं किस बच्चे को अपने साथ ले आया। वांगजी बोलता है, ग मैं बच्चा नहीं हूँ, पूरे बाईस साल का हो गया हूँ। चैंग बोलता है, जो भी हो, पर अब मैं क्या करूँ? अच्छा चलो वांगजी एक काम करते हैं, मैं तुम्हें विंग के घर छोड़ देता हूँ, उसके बाद खुद ही जाता हूँ रिपोर्ट्स लेने, ठीक है? और हाँ याद रहे, तुम विंग को कुछ भी नहीं बताओगे जब तक मैं नहीं आ जाता। वांगजी बोलता है, कुछ भी मतलब? चैंग बोलता है, कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं, ठीक है? वांगजी बोलता है, मतलब मुझे कुछ बताना है या फिर नहीं? चैंग बोलता है, अरे वांगजी मेरी बात ध्यान से सुनो, तुम्हें विंग को सिर्फ इतना बताना है कि तुम जो हो मेरे साथ आए हो, मैं तुम्हें यहाँ पर लेकर आया हूँ, वांगजी बोलता है ओह तो मुझे ये ये बोलना है, पर अगर उन्होंने मुझसे पूछा कि आप कहाँ पर हो तो मैं क्या बताऊँगा? चैंग बोलता है तो बता देना कि मैं अपना कुछ ज़रूरी सामान भूल गया हूँ, उसे लेने गया हूँ। वांगजी बोलता है हम्म तो अगर उन्होंने मुझसे पूछा कि मैं उनके घर पे क्या कर रहा हूँ, मतलब आपने मुझे उनके घर पे क्यों छोड़ा, तब मैं क्या बोलूँगा? चैंग बोलता है तब तुम ये बोलना कि चैंग किसी काम की वजह से तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा पाया, इसीलिए मैंने तुम्हें विंग के घर पे छोड़ दिया, और जब मेरा काम ख़त्म हो जाएगा तब मैं जाते हुए तुम्हें वहाँ से ले जाऊँगा। वांगजी बोलता है तो मुझे झूठ बोलना होगा। चैंग बोलता है हाँ, क्यों तुम्हें झूठ बोलने से कोई प्रॉब्लम है क्या? वांगजी बोलते हैं नहीं नहीं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे तो वैसे भी आदत है झूठ बोलने की। अब ये सुनकर के जियांग चैंग आइज रोल करता है। खैर अब ये सब जो है वांगजी सोच रहा था। अब यहाँ पे वो सोचना बंद करता है, फिर विंग को देखता है। विंग जो कि बोल रहा था, हे क्या हुआ तुम्हें, तुम ऐसे क्यों खड़े हो, बताओ ना, मैंने तुमसे कुछ पूछा है, कहाँ है जियांग चैंग? वांगजी जो कि आराम से खड़ा विंग को देख रहा था, वो कुछ बोल नहीं रहा था, बस विंग को देखे ही जा रहा था। अब विंग जो है वो अपने हाथ को वांगजी के फेस के सामने लेकर आता है, फिर हिलाता है। वांगजी का तब भी ध्यान नहीं हटता। अब विंग वांगजी के शोल्डर पे पिंच करता है और तब जा कर के वांगजी का ध्यान विंग से हटता है। वांगजी अपने शोल्डर को रब करते हुए बोलता है, आह ये आपने क्या किया? विंग बोलता है तुम्हारा ध्यान कहाँ पर है, मैं कब से तुमसे पूछ रहा हूँ कि जियांग चैंग कहाँ पर है, पर तुम, तुम तो पता नहीं कहाँ खोए हुए हो, कहाँ है तुम्हारा ध्यान? वांगजी बोलता है मेरा ध्यान, हाँ, मेरा ध्यान तो आ, इस घर पे है। हाँ ये घर कितना सुंदर है, है ना? विंग बोलता है हाँ वो तो हो गई, मेरी पसंद है ना। वांगजी बोलता है ओ ये आपकी पसंद है, सच में आपकी पसंद तो बहुत अच्छी है। विंग बोलता है हाँ वो तो मुझे पता है, पर क्या तुम्हें पता है कि मैं तुमसे कुछ पूछ रहा था? वांगजी बोलता है क्या पूछ रहे थे? विंग अपनी एक आईब्रो को ऊपर उठाता है, फिर बोलता है तुम्हें नहीं पता? वांगजी बोलता है नहीं। विंग बोलता है मैं पूछ रहा था कि जियांग चैंग कहाँ पर है, तुम उसी के साथ आए थे ना? वांगजी बोलता है ओह चैंग का, वो, वो तो काम से बाहर चले गए। विंग बोलता है क्या बाहर चले गए? वांगजी बोलता है हाँ वो मेरे साथ आ रहे थे यहाँ पर, पर तभी उन्हें कॉल आया, उन्हें बहुत ज़रूरी काम था इसलिए उन्हें जाना पड़ा। मैंने बोला था उन्हें कि मुझे भी अपने साथ ले जाओ, उन्होंने बोला कि नहीं वो जल्दी ही अपना काम ख़त्म करके आ जाएंगे। विंग बोलता है वैसे तुमने अपना नाम क्या बताया? वांगजी बोलता है मेरा नाम, मेरा नाम वांगजी है। तो वांगजी मुझे ये बताओ कि तुम और चैंग यहाँ पर आए क्यों थे? वांगजी बोलता है वो चैंग का आपसे मिलना चाहते थे, पर क्योंकि उन्हें ज़रूरी काम आ गया जिस वजह से उन्हें जाना पड़ा तो वो मिल नहीं पाए, बस इसीलिए। विंग बोलता है हम्म तो तुम क्यों नहीं गए चैंग के साथ? वांगजी बोलता है मैं, मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि चैंगा को दूसरी तरफ जाना था और मेरा घर दूसरी तरफ पड़ता है, तो चैंगा ने बोला था कि जब वो आ जाएंगे तब वो मेरे साथ आपसे मिलेंगे, उसके बाद वो मुझे मेरे घर पर छोड़ देंगे, फिर वो अपने घर चले जाएंगे। विंग बोलता है हम्म तो चैंग मतलब हॉस्पिटल नहीं गया है, वो कहीं और गया है किसी काम से।
वांगजी बोलता है हाँ वो किसी काम से कहीं और गए हैं। विंग बोलता है हम्म वैसे तुम चैंग को कैसे जानते हो? वांगजी बोलता है मैं मैं उनका फ्रेंड हूँ। हाँ फ्रेंड हूँ मैं उनका। विंग बोलता है अच्छा क्या तुम तुम चैंग की फ्रेंड हो? विंग को ऐसे चिल्लाता देख वांगजी अपनी टंग को बाइट करता है, फिर बोलता है मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या? नहीं सही तो बोला है, मैं फ्रेंड हूँ। अब वांगजी विंग को बोलता है हाँ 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 मैं मैं चैंग का फ्रेंड हूँ। विंग बोलता है हाँ, तुम मजाक कर रहे हो ना? वांगजी बोलता है नहीं मैं कोई मजाक नहीं कर रहा, मैं सच में चैंगा का फ्रेंड हूँ। विंग बोलता है हाँ, वैसे तुम्हें पता है चैंग की उम्र कितनी है? पूरे तीस साल का है वो, और तुम तुम तो मुझे शक्ल से सोलह सत्रह साल के बच्चे लगते हो, तो ऐसे कैसे तुम दोनों फ्रेंड हो सकते हो? वांगजी बोलता है मैं मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं पूरे बाईस साल का हूँ। विंग बोलता है क्या? वांगजी बोलता है हाँ मैं कोई सोलह सत्रह साल का बच्चा नहीं हूँ, मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं बाईस साल का हूँ। विंग बोलता है ओह वैसे मुझे तुम बच्चे लगे इसीलिए मैंने बोला, ठीक है बुरा मत मानना। वैसे तुम दोनों की दोस्ती कैसे हुई, मतलब इतने छोटे की इतने बड़े के साथ? वांगजी बोलता है आप सारी बातें दरवाजे पर ही पूछ लोगे क्या? विंग बोलता है <laughs> सॉरी सॉरी बच्चे, मेरा मतलब है क्या नाम है तुम्हारा? वांगजी बोलता है वांगजी। विंग बोलता है हाँ वांगजी चलो अंदर। ऐसा बोलकर विंग दरवाजे के सामने से हट जाता है। अब वांगजी अंदर आता है, फिर विंग दरवाज़ा बंद करते हुए बोलता है तो अब बताओ कैसे हुई तुम दोनों की दोस्ती? वांगजी पूरे घर में नज़रों को घुमाते हुए बोलता है वो मेरे ब्रदर चैंगा के लिए बहुत खास है और मेरे ब्रदर के लिए भी चैंगा बहुत खास है। ये सुनकर विंग वांगजी को देखता है बड़ी ध्यान से, फिर बोलता है ओ तो ये बात है, तो इस तरह से तुम चैंग को जानते हो। वांगजी बोलता है हाँ। अब विंग वांगजी को बैठने के लिए बोलता है, वांगजी बैठ जाता है। अब विंग पूछता है वांगजी से तो तुम चाय लोगे या फिर कॉफ़ी? वांगजी बोलता है कॉफ़ी। विंग बोलता है अच्छा हुआ तुमने कॉफ़ी बोला, नहीं तो मुझे तुम्हारी अलग से चाय बनानी पड़ती। वांगजी बोलता है इसका मतलब? विंग बोलता है इसका मतलब ये है कि मुझे भी कॉफ़ी पसंद है और अभी अगर तुम चाय बोलते तो मुझे तुम्हारे लिए चाय बनानी पड़ती और अपनी अलग से खुद के लिए कॉफ़ी बनानी पड़ती। ये सुनकर वांगजी दांत दिखाता है, मतलब हंसता है, फिर मन में बोलता है ये कितने अच्छे हैं, जो भी मुंह में आता है बिना शर्माए बोल देते हैं, और ये तो मुझे अच्छे से जानते भी नहीं है, फिर भी मुझसे कितने अच्छे से बातें कर रहे हैं। वांगजी ये सब कुछ मन में सोच ही रहा था, तभी उसे कुछ फील होता है। क्या ओमेगा सेंट? अब क्योंकि विंग हीट में है तो जिस वजह से विंग की ओमेगा सेंट पूरे घर में फैली हुई है। हाँ अभी विंग थोड़ा ठीक है क्योंकि उसने मेडिसिन ली थी और साथ में इंजेक्शन भी लगाया था खुद को, तो बस इसीलिए विंग ठीक है अभी, पर फिर भी आखिर कब तक ठीक रहेगा। खैर अभी विंग जो है वो किचन में है, कॉफ़ी बना रहा है और वांगजी जो है वो सोफे पर बैठा हुआ है, विंग को देख रहा है। अब थोड़ी देर बाद विंग आता है कॉफ़ी लेकर, फिर उसे टेबल पर रख कर वांगजी के साइड पर बैठते हुए बोलता है हम्म तो वांगजी कब तक आएगा जियांग चैंग? ये सुनकर वांगजी मन में बोलता है हॉस्पिटल से यहाँ तक आने में दो घंटे लगते हैं। नहीं अगर इस तरह से देखा जाए तो चैंगा को यहाँ आने में चार घंटे लग जाएंगे, पर अब मैं इन्हें क्या बोलूँ? क्या ये मुझे इतनी देर तक यहाँ पर रुकने देंगे? शायद हाँ, क्योंकि ये एक अच्छे इंसान है, पर शायद नहीं भी, क्योंकि शायद ये हीट में है। अब मैं क्या करूँ, क्या बोलूँ? अविंग बोलता है वांगजी को, अरे तुम फिर से कहीं खो गए, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, क्या तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है? अविंग अपने हाथ को वांगजी के सामने हिलाते हुए बोलता है, हेलो वांगजी, सुन भी रहे हो मेरी बात? ऐसा बोलकर विंग फिर से वांगजी को पिंच करता है, जिसके बाद वांगजी चिल्लाते हुए बोलता है, आ क्या हुआ? विंग बोलता है, वही तो मैं पूछ रहा हूँ, क्या हुआ है, तुम कहाँ खोए हुए हो? अविंग अपनी एक आईब्रो को ऊपर उठाता है, फिर बोलता है, कहीं तुम अपनी गर्लफ्रेंड के बारे में तो नहीं सोच रहे हो ना, है ना, यही बात है ना? वांगजी बोलता है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। विंग बोलता है, क्या गर्लफ्रेंड नहीं है? अच्छा तो कोई बॉयफ्रेंड तो होगा ना? वांगजी बोलता है, नहीं मेरे पास बॉयफ्रेंड भी नहीं है। विंग बोलता है, तुम झूठ बोल रहे हो क्या? वांगजी बोलता है, नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा, सच में। विंग बोलता है, हम्म वैसे यकीन करना तो मुश्किल है, पर जब तुम बोल रहे हो तो कर लेता हूँ। वांगजी बोलता है, क्यों, मेरा मतलब यकीन करना मुश्किल क्यों है? विंग बोलता है, वो इसीलिए क्योंकि तुम दिखने में काफ़ी अच्छे हो, हैंडसम हो और अच्छे घर से भी लगते हो। वांगजी बोलता है, वैसे दिखने में तो आप भी बहुत अच्छे हो और साथ में अच्छे घर से भी हो, और अगर इस तरह से देखा जाए फिर तो ज़रूर आपका भी कोई बॉयफ्रेंड या फिर गर्लफ्रेंड होगा, है ना? विंग बोलते नहीं मेरा कोई बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड नहीं है और ना ही मेरे पास टाइम है इन सब फालतू कामों के लिए। वैसे ये सब बातें छोड़ो, तुम कॉफ़ी पी लो, नहीं तो ठंडी हो जाएगी। ऐसा बोलकर विंग कॉफ़ी उठाकर वांगजी को देता है। वांगजी ले लेता है। अब ये दोनों ऐसे ही थोड़ी देर तक शांत रहते हैं। फिर थोड़ी देर बाद वांगजी कप को टेबल पर रखते हुए बोलता है, कॉफ़ी बहुत अच्छी थी, बिल्कुल वैसे जैसी मुझे पसंद है। ये सुनकर विंग बहुत प्यारी सी स्माइल करता है और फिर बोलता है, वैसे तुमने बताया नहीं कि जियांग चैंग कब तक आएगा? अब ये सुन करके वांगजी के तोते से उड़ जाते हैं। अब वांगजी अपना गला साफ करते हुए बोलता है, वो चंगा ना जल्दी ही आ जाएंगे, उन्होंने बोला था, पर अभी तो बहुत देर हो गई है, है ना, अभी तक नहीं आए वो, मैं उनसे फ़ोन करके पूछता हूँ। ऐसा बोल करके वांगजी अपने हाथ को जेब में डालता है फ़ोन को निकालने के लिए। अब एक छोटा सा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जब चैंग ने वांगजी को बोला था कि तुम अपने फ़ोन से विंग को कॉल करो, तो वांगजी कॉल कर रहा था विंग को, पर लग ही नहीं रहा था। और चैंग जो था वो बार बार वांगजी से पूछ रहा था, क्या हुआ, लगा कॉल, उठाया नहीं क्या, क्या हुआ, बोलो ना, लगा क्या? अब वांगजी चैंग को देखता है और कुछ बोलने ही वाला होता है, तभी चैंग वांगजी के हाथ से फ़ोन ले लेता है और फिर अपने कान पे लगा लेता है। फिर बोलता है, अरे ये तो कट गया, मैं दोबारा कॉल करता हूँ। ऐसा बोल करके जियांग चैंग फिर से विंग को कॉल करता है वांगजी के फ़ोन से ही, पर फ़ोन नहीं लगता। चैंग बोलता है, अरे इसका फ़ोन लग क्यों नहीं रहा है, स्विच ऑफ आ रहा है, कहाँ होगा ये, कहीं ऐसा ना हो ये कहीं बाहर घूमने गया हो और हमारा उसके घर पे जाना ऐसे ही बेकार जाए। बस भगवान जी विंग घर पर हो। ऐसा बोल करके जियांग चैंग वांगजी के फ़ोन को अपने पास में रख लेता है और वांगजी जिसे पता था कि विंग का फ़ोन नहीं लगेगा, इसीलिए उसका तो ध्यान हट ही गया था चैंग से।
वो देख रहा था विंडो से बाहर, उसे भी याद नहीं रहा उसका फ़ोन। अभी छोटा सा फ्लैशबैक यहीं पे ख़त्म होता है। वांग जी जो कि अपनी जेब में फ़ोन को ढूंढ रहा था पर उसे मिल ही नहीं रहा था, पता नहीं कहाँ चला गया था। अब वांग जी विंग को देखता है, फिर बोलता है फ़ोन मिल ही नहीं रहा, शायद गाड़ी में ही भूल गया मैं, अब मैं क्या करूँ, क्या मुझे आपका फ़ोन मिल सकता है? अब ये सुन कर के विंग अपने फ़ोन के उन टुकड़ों को देखता है जो कि साइड पे ही पड़े हुए थे, जिन्हें विंग उठाना भूल गया था और उसका उठाने का मन भी नहीं कर रहा था। एक हफ्ते से वो ऐसे ही वहीं पर पड़े हुए हैं। खैर अब वांगजी भी विंग की नज़रों को फॉलो करते हुए उधर देखता है, फिर बोलता है हाँ क्या, क्या वो फ़ोन है? हाँ, आपका फ़ोन है वो? विंग बोलता हाँ मर गया बेचारा। वांगजी बोलता क्या? विंग बोलता एक हफ्ते पहले ही वो मुझे छोड़कर चला गया, अफसोस वो अब मेरे साथ नहीं है। ये सुनकर वांगजी बोलता है तो इसीलिए आपका कॉल नहीं लग रहा था, चैंगा आपको बहुत बार कॉल कर रहे थे, आपने उसे क्यों तोड़ा? विंग बोलता है मैंने तोड़ा नहीं है, वो गिर गया और टूट गया। वांगजी बोलता नहीं, आपने उसे फेंक के मारा होगा इसीलिए वो टूटा है। विंग बोलता तुम्हें कैसे पता? वांगजी बोलता है अगर वो गिर के टूटता तो सिर्फ थोड़ा सा टूटता, आपने उसे फेंक के मारा है इसीलिए वो इतना ज़्यादा टूटा है। विंग बोलता ओह तुम तो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो, तुमने सही बोला है, मुझे गुस्सा आ गया था थोड़ा सा इसीलिए मैंने उसका मर्डर कर दिया। ये सुनकर के वांगजी हंसता है, फिर बोलता है अब मैं क्या करूँ, मैं कैसे पूछूँ चंगा से? विंग बोलता है कोई बात नहीं, आ जाएगा जब उसे आना होगा, तुम बताओ तुम कुछ खाओगे? वांगजी बोलता है अभी तो भूख नहीं है क्योंकि कॉफ़ी पी थी ना। विंग बोलता है हम्म तो अब तुम क्या करोगे? मेरा मतलब है चैंग का पता नहीं कब आएगा कब नहीं, और तुम अगर यहीं पर बैठे उसका इंतज़ार करते रहोगे तो तुम बोर हो जाओगे क्योंकि तुम्हारे पास फ़ोन भी नहीं है, इसीलिए पूछ रहा हूँ क्या करोगे अब तुम? वांगजी बोलता है कोई बात नहीं, मैं वेट कर लूँगा। विंग बोलता है तुम्हें वेट करने की ज़रूरत नहीं है, चलो हम साथ में मूवी देखते हैं। वांगजी बोलते क्या? विंग बोलता हाँ मूवी देखते हैं, तुम्हारा टाइम पास भी हो जाएगा, तब तक चैंग भी आ जाएगा। क्यों, अच्छा आइडिया है ना, क्या कहते हो? वांगजी स्माइल करता है। विंग बोलता है हे मुझे एक बात बताओ, तुम मुझे जानते हो क्या? वांगजी बोलता है हाँ आपको कौन नहीं जानता, आप Doctor weiwuxian हो। विंग स्माइल करता है, फिर बोलता है ओ तो तुम मुझे जानते हो। वांगजी बोलता है हाँ, वैसे मैं आपसे एक बात पूछूं? विंग बोलता है हाँ पूछो। वांगजी बोलता है मैं आपको क्या बुलाऊं? विंग बोलता है मतलब? वांगजी बोलता है आप मुझसे बड़े हो तो मैं आपको क्या कहकर बुलाऊं? विंग बोलता है हम्म तुम्हारा जो मन करे तुम बोल सकते हो। वांगजी बोलता है मैं आपको ग बोलूं? विंग बोलता है ग। वांगजी बोलता है हाँ आपको पता है आप बहुत अच्छे हो, आपसे मिलकर मुझे लग ही नहीं रहा कि मैं आपसे पहली बार मिल रहा हूँ, आपसे बात करके सच में मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कि आप मेरे कोई अपने हो। ये सुनकर विंग स्माइल करता है, फिर बोलता है सच में? वांगजी बोलता है हाँ सच में। विंग बोलता है हम्म तो बुलाओ जो बुलाना है। वांगजी बोलता है ओके वीगा चलो मूवी देखते हैं। विंग बोलता है हाँ देखते हैं मूवी। अब ये दोनों साथ में बैठते हैं और मूवी चलाते हैं। मूवी जो थी वो पूरे तीन घंटे की थी और तीन घंटे लगातार एक ही जगह पर बैठे रहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, है ना। तो इसी तरह से ये दोनों थक गए थे, इन्हें भूख लग गई थी।
इसीलिए ये मूवी को बीच में ही रोकते हैं, फिर खड़े होते हैं, किचन में जाते हैं और एक दूसरे से मूवी के बारे में ही बातें करते हुए खाना बनाते हैं। फिर दोनों साथ में खाना बनाकर साथ में खाना खाते हैं मूवी देखते हुए। ऐसे ही एक घंटे बाद जब मूवी ख़त्म हो गई थी, विंग बोलता है वांगजी को, वांगजी देखो तुम्हें पता तो हो गई मेरी हीट चल रही है, कल लास्ट डे है, मैं ठीक हो जाऊँगा, आज चैंग नहीं आया है तो कल अगर मैं ठीक हो गया तो तुम्हें छोड़ने चला जाऊँगा और कल नहीं तो परसों, ठीक है? तुम इस वाले रूम में रह सकते हो, गेस्ट रूम है, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ, ठीक है? और किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो तो मुझे बोल सकते हो। वांगजी बोलता है ओके। अब ये दोनों के दोनों अपने अपने रूम में चले जाते हैं। अब रात के बारह बजे का सीन दिखाया जाता है। विंग बिल्कुल ठीक था, आराम से सो रहा था। अब तक तो उन दवाइयों का और उस इंजेक्शन का असर अच्छे से हो रहा था विंग पर, पर फिर भी कब तक रहेगा, है ना? अभी ख़त्म हो गया था तो अभी विंग को बेचैनी सी हो रही थी, उसे बहुत ही ज़्यादा हॉट फील हो रहा था। उसकी पूरी बॉडी पसीने में भीग गई थी। उसे फील हो रहा था कि उसके लोअर पार्ट से कुछ वार्म लिक्विड जैसा निकल रहा है। वो पूरी तरह से अराउज हो चुका था। पूरे के पूरे घर में विंग की ओमेगा सेंट फैल चुकी थी। विंग जिसके हाथ अपनी लोअर बॉडी की तरफ जा रहे थे। विंग बहुत ही गहरी गहरी सांसें ले रहा था। अब ऐसे विंग अपने कपड़ों के ऊपर से ही खुद की बॉडी को टच करने लगता है और आवाज़ें निकालने लगता है। विंग जिससे अब कंट्रोल नहीं हो रहा था, उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही थी। अब विंग बड़ी मुश्किल से उठता है, फिर कबर्ड के पास जाता है, दवाइयाँ निकाल कर खाता है, फिर खुद को इंजेक्शन लगाता है। उसके बाद वो वॉशरूम में जाकर बाथ टब में बैठ जाता है क्योंकि उसे बहुत ही ज़्यादा गर्मी लग रही थी और दवाइयाँ इतनी जल्दी काम नहीं करती, उन्हें अपना असर दिखाने में थोड़ा टाइम लगता है। तो इसीलिए विंग जो है वो भी बाथ टब में बैठ चुका है बिना अपने कपड़े उतारे। अब यहाँ से सीधा सुबह का सीन दिखाया जाता है। वांगजी जो कि अपने रूम में आराम से सो रहा था, पर ज़्यादा देर तक नहीं, क्योंकि अब सूरज निकलने लगा था। उसकी किरणें जो हैं वो उस रूम तक आ रही थी और सीधा वांगजी के मुंह पे पड़ रही थी, जिस वजह से वांगजी की आंखें खुली, वो उठकर बैठा और फिर जो उसने देखा उसकी आंखें बड़ी बड़ी हो गई। अब थोड़ी देर तक ऐसे ही वांगजी अपनी आंखें बड़ी करके बैठा रहता है, देखता रहता है। अब थोड़ी देर बाद वो अपने कांपते हुए होठों से बोलता है, ये, ये मैंने क्या किया? ऐसा कैसे हो सकता है? ये, ये नहीं, <laughs> मैं, मैं तो सो रहा था ना, ये सब कैसे हुआ फिर? मेरे कपड़े सारे गंदे हो गए, अब मैं क्या पहनूंगा? और वेका वो पूछेंगे तो मैं उन्हें क्या बताऊंगा? नहीं, वो, वो मेरे बारे में क्या सोचेंगे? मैं क्या करूं अब? मेरे सारे कपड़े गंदे हो गए। मैं, मैं एक काम करता हूँ, शावर ले लेता हूँ और इन कपड़ों को धो देता हूँ। हाँ ऐसा ही करता हूँ, उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। अब वांगजी उठता है, वॉशरूम में जाता है, शावर लेता है और अपने कपड़ों को धो देता है। फिर वो बाथरोब पहनता है और अपने रूम में बैठ जाता है और फिर सोचने लगता है क्या करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ। दूसरी तरफ विंग जो कि बाथ टब में ही सो चुका था और अभी तक सो ही रहा था। खैर अब दूसरी तरफ वांगजी को दिखाया जाता है। वांगजी जिसने सोच लिया था कि क्या करना है। अभी वांगजी विंग के रूम के बाहर खड़ा हुआ था।
और डोर को नॉक कर रहा था। पर विंग जो कि ना तो डोर को ओपन कर रहा था और ना ही उसकी कोई आवाज़ आ रही थी। तो वांगजी दरवाजे को थोड़ा सा धक्का दे के देखता है, दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। विंग जो कि कभी अपने रूम के डोर को लॉक करके नहीं सोता, क्योंकि उसे पता है कि पूरे घर में वही रहता है तो उसके रूम में कौन ही आएगा, है ना। वो बस मेन डोर को बंद रखता है, अपने रूम के डोर को नहीं। तो इसीलिए अभी जो है डोर ओपन हो गया था। वांगजी जो था वो झाँक रहा था अंदर, पर अंदर उसे कोई दिखाई दे ही नहीं रहा था। इसीलिए अब वांगजी अंदर जाता है और देखता है पूरे रूम को। फिर बोलते हैं, वाह ये वीका का रूम है, कितना अच्छा है। पर वीका वो कहाँ पर है? और वो देखता है कि वॉशरूम का डोर भी ओपन है। अब वांगजी धीरे धीरे वहाँ जाता है और फिर जैसे ही वो विंग को देखता है तो देखता ही रह जाता है, क्योंकि विंग जो है वो बाथ टब में लेटा हुआ है अपनी आंखें बंद करके। वो पानी में इस तरह लेटा हुआ इतना ज़्यादा प्यारा लग रहा है कि वांगजी उसे नज़रें हटा ही नहीं पा रहा। खैर, अब जैसे ही वांगजी होश में आता है तो वो डर जाता है, क्योंकि विंग पानी में लेटा हुआ है आंखें बंद करके। उसे लगता है कि शायद से विंग को कुछ हो गया है, इसीलिए वांगजी डरते हुए विंग के पास जाता है, उसे जगाने की कोशिश करता है। पर विंग जिसको नींद से जगाना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, तो बस अभी विंग नहीं जाग रहा, वांगजी विंग को जगा रहा है, विंग नहीं जाग रहा और विंग नहीं जाग रहा, इस बात से वांगजी को और ज़्यादा डर लग रहा है। वो सोच रहा है कि क्या हुआ, ये आंखें क्यों नहीं खोल रहे हैं। तो अब वांगजी सोचता है कि वो विंग को गोद में उठाकर लेकर जाएगा रूम में और फिर उसे बेड पे लेटाएगा। इसीलिए वांगजी विंग को गोद में उठाने की कोशिश करता है। पर यार बाथ टब से किसी को गोद में उठाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, अगर वो जाग रहा हो तो अलग बात है, है ना। तो इसीलिए अब वांगजी विंग को गोद में उठाने के लिए बाथ टब में घुस जाता है और फिर विंग को गोद में उठाने की कोशिश करता है और इस दौरान विंग की आंखें खुल जाती हैं। अब जैसे ही विंग वांगजी को अपने सामने देखता है, वो भी बाथरोब में, तो वो थोड़ा सा डर जाता है। वो सोचने लगता है कि वांगजी यहाँ पर क्या कर रहा है इतनी सुबह सुबह, और वो भी इस हालत में। तो विंग वांगजी से पूछता है, तो, तो तुम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? अब वांगजी विंग को बताता है कि जब वो शावर लेने के बाद कपड़े पहन रहा था तब उसके कपड़े जो है वो नीचे गिर गए थे पानी में, तो इसीलिए वांगजी ने उन्हें धोकर सुखा दिया। और अभी वांगजी विंग के पास आया था उससे कपड़े लेने के लिए, पर विंग उसे रूम में मिला ही नहीं। उसके बाद वांगजी ने वॉशरूम चेक किया, तब उसे पता चला कि विंग जो है वो बाथ टब में इस तरह से लेटा हुआ है और विंग को इस तरह से देखकर वांगजी डर गया। वांगजी को लगा कि विंग को कुछ हो गया, तो इसीलिए वांगजी ने विंग को जगाने की कोशिश की, पर विंग उठा ही नहीं। उसके बाद वांगजी ने सोचा कि वो विंग को गोद में उठाकर रूम में लेकर जाएगा और बस अभी वांगजी वही कर रहा था। अब ये सब सुनने के बाद विंग बोलता, ओ तो तुम्हें लगा कि मुझे कुछ हो गया है, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ऐसा बोलकर विंग उठने की कोशिश करता है, पर विंग के पैर फिसले जा रहे थे, इसीलिए वांगजी विंग को उठाने की कोशिश करता है उसके शोल्डर पकड़ के। अब जैसे विंग थोड़ा सा उठता है तो उसका पैर फिर से फिसल जाता है और वो नीचे गिर जाता है और विंग के साथ साथ वांगजी भी विंग के ऊपर गिर जाता है और उनके लिप्स आपस में टकरा जाते हैं, मतलब उनकी एक्सीडेंटली किस हो जाती है। यह उन दोनों की ही फर्स्ट किस थी।
अभी वो दोनों एक दूसरे को देख रहे थे आंखें फाड़ कर। ये क्या हुआ? मतलब वक्त, जज्बात और ज़िंदगी तीनों बदल गए। <laughs> खैर, अब वांगजी अपनी पलकें झपकाता है और विंग से अलग होता है। फिर जैसे ही वांगजी उठने की कोशिश करता है, फिर उसके हाथ और पैर दोनों फिसल जाते हैं और वो फिर से विंग के ऊपर गिरता है और फिर से उनकी किस हो जाती है। अब वांगजी विंग से अलग होते हुए बोलता है, सॉरी, मैंने मैंने जानबूझ के नहीं किया। विंग बोलता है हाँ मुझे पता है, कोई बात नहीं, तुम एक काम करो, तुम साइड पे आ जाओ, नहीं तो हम ऐसे ही फिसलते रहेंगे। वांगजी बोलता है हाँ। अब वांगजी विंग के एक साइड पे आ जाता है। अब विंग जो है वो बाथ टब को पकड़ता है और अपने एक पैर को बाहर निकालता है, फिर दूसरे को और बाहर निकल जाता है। अब विंग वांगजी के हाथ पकड़ता है और उसे बाहर निकालता है। इस तरह से वो दोनों बाहर निकल जाते हैं। वांगजी जो था वो अपने फेस को इधर उधर घुमा रहा था, उसे थोड़ी सी शर्म आ रही थी। विंग वांगजी को देखता है, फिर स्माइल करता है, फिर बोलता है, एक काम करो, तुम फिर से शावर ले लो, तब तक मैं तुम्हारे लिए कपड़े लाता हूँ। वांगजी हाँ में सर को हिलाता है। अब विंग बाहर जाता है और वांगजी को कपड़े दे देता है। अब थोड़ी देर बाद वांगजी शावर लेकर वो कपड़े पहनकर बाहर आता है। अब बाहर आने के बाद वो विंग को ढूंढने लगता है, क्योंकि विंग जो था वो रूम में नहीं था, इसलिए अब वांगजी विंग को ढूंढते हुए बाहर आ जाता है। विंग जो कि अपने घर की सफाई कर रहा था। अब जैसे ही वांगजी विंग को सफाई करते हुए देखता है तो बोलता है, मैं भी हेल्प करूँ? विंग बोलता है, नहीं नहीं, तुम गेस्ट हो, तुम बैठो आराम से, मैं सफाई करके खाना बनाता हूँ, ठीक है? वांगजी बोलता है, नहीं, मैं मैं बना लेता हूँ, मुझे आता है। विंग बोलता है, नहीं, तुम बैठो ना आराम से। वांगजी बोलता है, नहीं ना विको, मैं मैं कर लूँगा ना। विंग बोलता है, क्यों, अब तुम्हें शर्म नहीं आ रही? ये सुनकर वांगजी सच में शर्मा जाता है। अब वो अपनी नज़रों को चुराते हुए बोलता है, विगा वो एक्सीडेंटली हुआ था, है ना? विंग बोलता है, हाँ हाँ ठीक है, तुम एक काम करो, तुम वेजिटेबल कट कर लो, तब तक मैं सफाई कर लेता हूँ, उसके बाद हम दोनों साथ में खाना बनाएंगे, ठीक है? वांगजी बोलता है, हम्म। अब वांगजी वेजिटेबल कट करता है। विंग पूरे घर की सफाई करने के बाद वांगजी को देखता है, फिर बोलता है, हो गया? वांगजी बोलता है, हाँ हो गया। विंग बोलता है, एक मिनट, मैं बहुत ज़्यादा गंदा हो गया हूँ, मुझे नहीं लगता कि मैं इस हालत में खाना बना पाऊँगा, तो मैं भी शावर लेकर आता हूँ, ठीक है? वांगजी बोलता है, हाँ ठीक है। अब विंग जाता है, शावर लेकर आता है। अब जैसे वो आता है तो देखता है कि वांगजी ने खाना बना दिया है और टेबल पे लगा भी दिया है। अब विंग अपनी एक आईब्रो को ऊपर उठाकर वांगजी को देखता है, फिर बोलता है, तुमने क्यों किया? वांगजी बोलता है, मैं ऐसे ही थोड़ी ना बैठा रहता फिर। विंग बोलता है, हम्म, मानना पड़ेगा वांगजी, तुमने इतनी सी देर में इतना सारा खाना बना लिया। वांगजी बोलता है, हाँ मुझे आदत है, मैं ना घर पे अपने कका की हेल्प करता हूँ। विंग बोलता है, सच में? वांगजी बोलता है, हाँ, मेरे कका का कहना है कि अल्फ़ा हो या फिर ओमेगा, उसे सारा काम आना चाहिए। विंग बोलता है, हम्म, तो मतलब तुम उन अल्फ़ा जैसे नहीं हो। वांगजी बोलता है, किन? विंग बोलता है, वो अल्फ़ा जो कि सोचते हैं कि ओमेगाओं का काम होता है घर पर रहकर घर का ध्यान रखना, अपने पति को खुश करना और बच्चे पैदा करना। वांगजी बोलता है, नहीं, मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचता, ये बिल्कुल गलत होता है, हमें ओमेगा को भी वो करने देना चाहिए जो वो करना चाहता है, फिर शायद उसकी खुशी बाहर जाकर काम करने में हो या फिर घर का काम करने में हो।
ये सुनकर विंग स्माइल करता है, बहुत बड़े वाली। फिर बोलता है, तुम्हें पता है मैंने अभी तक शादी क्यों नहीं की, मैं सिंगल क्यों हूँ? वांगजी बोलता है क्यों? विंग बोलते है क्योंकि मुझे ऐसे ही अल्फ़ा की तलाश थी, पर मुझे आज तक मिला ही नहीं, और अब देखो मेरी उम्र निकल गई है शादी करने की। ऐसा बोल करके विंग हंस देता है। वांगजी बोलता है मैं हूँ ना, आपको मैं पसंद हूँ क्या? विंग बोलता है <laughs> तुम बच्चे हो। वांगजी बोलते है मैं बच्चा नहीं हूँ, मैं पूरे बाईस साल का हूँ। विंग बोलता है फिर भी तुम मुझसे छोटे हो। वांगजी बोलता है पर आपको मैं पसंद हूँ ना, आपको ऐसा ही अल्फ़ा चाहिए था जैसा मैं हूँ। विंग बोलता है <laughs> वांगजी चलो खाना खाते हैं, मुझे भूख लगी है। वांगजी पाउट बना लेता है, फिर बैठ जाता है। अब दोनों साथ में खाना खाते हैं। अब खाना खाने के बाद विंग बर्तनों को लेकर जाता है, फिर उन्हें धोता है। वांगजी जो कि पूरे घर को देख रहा था घूम घूम कर। खैर अब थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। विंग और वांगजी दोनों ही सोफे पर बैठे हुए थे। वांगजी जो कि बोल रहा था, विगा क्या होगा अगर चैंगा आज भी मुझे लेने नहीं आए तो? विंग बोलते तो क्या होगा, तो फिर मैं तुम्हें छोड़ने चलूँगा, वैसे भी मुझे बाहर जाना है, फ़ोन खरीदना है एक अच्छा सा। वांगजी बोलता है नहीं वीका आप नहीं जा सकते। विंग बोलता है क्यों नहीं जा सकता? वांगजी बोलता है आप हीट में हो ना। विंग बोलता है मैं ठीक हो गया हूँ, आज मेरा लास्ट डे है, तुम्हें ठीक नहीं लग रहा क्या मैं? वांगजी बोलता है लग रहे हो, फिर भी आप पूरी तरह से ठीक नहीं हुए ना। विंग बोलता ठीक है तो कल चलूँगा फिर तुम्हें छोड़ने। वांगजी बोलता है अगर कल चैंगा आ गए तो? विंग बोलता तो अच्छी बात है, और नहीं आए तो मैं तुम्हें छोड़ने जाऊँगा। वांगजी बोलता है हम्म। अब विंग बोलता है वैसे वांगजी तुम्हारी फैमिली को तो पता होगा ना कि तुम कहाँ पर हो, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारे मोम डैड तुम्हें ढूंढ रहे हो। ये सुनकर के वांगजी अपना सर झुका लेता है, उसकी आंखें आंसुओं से भर जाती हैं। विंग बोलता है क्या हुआ? वांगजी कुछ नहीं बोलता। विंग फिर से बोलता है क्या हुआ? वांगजी फिर से कुछ नहीं बोलता। अब विंग को आवाज़ आती है वांगजी के सिसकने की। अब विंग वांगजी के करीब जाता है, फिर उसके फेस को ऊपर उठाता है, फिर देखता है कि वो रो रहा है, उसकी आंखों से आंसू गिर रहे हैं। अब विंग वांगजी के आंसू को पोंछते हुए बोलता है क्या हुआ वांगजी, क्या तुम्हें तुम्हारी फैमिली की याद आ रही है? वांगजी बोलता है वीका मेरे मॉम डैड नहीं है, वो मुझे नहीं ढूंढ रहे होंगे ना, वो मुझे लेकर परेशान नहीं होंगे, वो तो बहुत पहले मुझे छोड़कर चले गए थे, उन्हें क्या पता मुझे उनकी कितनी याद आती है। विंग वांगजी की कमर को मसलते हुए बोलता है हे वांगजी मुझे माफ़ कर दो, मुझे पता नहीं था, प्लीज़ तुम ऐसे रो मत। वांगजी बोलता है आपकी कोई गलती नहीं है, आपको तो पता नहीं था ना। विंग बोलता है हाँ तो, तो तुम रोना बंद करो, देखो तुम ऐसे रोता देख मुझे भी रोना आ जाएगा, प्लीज़ मत रोना। वांगजी बोलता है पर मेरे आंसू नहीं रुक रहे हैं, मुझे रोना आ रहा है, मुझे उनकी याद आ रही है ना। ये सुनकर के विंग वांगजी को हक कर लेता है, फिर बोलता है देखो वांगजी जब तुम्हारे मॉम डैड को पता चलेगा कि तुम उनकी वजह से रो रहे हो उनको याद करके, तो उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, इसीलिए प्लीज़ मत रोना। वांगजी बोलता है, हम्म, ठीक है मैं नहीं रोऊंगा। ऐसे बोल करके वांगजी खुद के आंसू पोंछने लगता है। अब थोड़ी देर तक ऐसे ही विंग वांगजी को हक करके बैठा रहता है।
अब थोड़ी देर बाद विंग वांगजी के सर को सहलाते हुए बोलता है, वांगजी। वांगजी कुछ नहीं बोलता। विंग फिर से बोलता है, वांगजी। वांगजी फिर से कुछ नहीं बोलता। अब विंग बोलता है, मुझे पता है तुम सो नहीं रहे हो, तुम नाटक कर रहे हो। अब ये सुन करके वांगजी हंसने लगता है। फिर बोलता है, आपको कैसे पता विका? विंग बोलता है, बस मुझे पता है। वांगजी बोलता है, बताइए ना आपको कैसे पता है? विंग बोलता है, देखो तुम मुझसे इतनी बुरी तरह से चिपके हुए हो तो मुझे सब कुछ फील हो रहा है, जैसे कि तुम्हारी हिलती हुई पलकें और ये जो तुम हंस रहे हो, ये सब कुछ मुझे पता चल रहा है कि तुम जग रहे हो। वांगजी बोलता है, ओ तो आपको ऐसे पता चला? विंग बोलता है, हाँ। वांगजी बोलता है, वी का एक बात बोलूँ? विंग बोलता है, हाँ बोलो। वांगजी बोलता है, आपको हक करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा तो कभी मुझे अपने ब्रदर को हक करके भी नहीं लगा। आपको हक करके ना मुझे सुकून मिल रहा है, मुझे बिल्कुल वैसे लग रहा है जैसे कि मुझे तब लगा करता था जब मेरी मॉम मुझे हक करती थी। विंग बोलता सच में तुम्हें इतना अच्छा लग रहा है क्या? वांगजी बोलता हाँ बहुत अच्छा। विंग बोलता है, वांगजी क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ? वांगजी बोलता है, हाँ। विंग बोलता है, तुम्हारे मॉम डैड के जाने के बाद तुम्हारा ख्याल किसने रखा? वांगजी बोलता है, मेरे मॉम डैड के जाने के बाद मेरा और मेरे ब्रदर का ख्याल मेरे अंकल ने रखा। वो बहुत अच्छे हैं, हम दोनों से बहुत प्यार करते हैं, पर सच बोले तो वो मुझसे ज़्यादा प्यार करते हैं, इसीलिए ना मैं अपने काका को परेशान करता रहता हूँ। ये सुनकर विंग के फेस पे हल्की सी स्माइल आ जाती है। विंग बोलता है, सुनकर अच्छा लगा कि तुम्हारे पास कोई है तुम्हारा ख्याल रखने वाला, तुमसे प्यार करने वाला। अब विंग मायूस हो जाता है, उसे अपनी फैमिली की याद आ जाती है। वांगजी विंग को देखता है, फिर बोलते हैं, क्या हुआ विका, आप उदास लग रहे हो? विंग बोलता है, तुम्हें पता है वांगजी, मेरे मॉम डैड बहुत अच्छे थे, वो दोनों मुझसे बहुत प्यार करते थे, इतना कि मेरे लिए उन्होंने अपना सपना ही छोड़ दिया। वो दोनों डॉक्टर बनना चाहते थे, तुम्हें पता है वो बचपन से साथ थे। मेरे डैड जो कि एक ऑर्फनेज में पले पड़े, उनका इस दुनिया में कोई भी नहीं था सिवाय मेरी मॉम के। मेरी मॉम जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से थी, उनका भी इस दुनिया में उनकी मॉम के अलावा और कोई नहीं था। उनके डैड भी उन्हें बचपन में ही छोड़कर चले गए थे, पर उनकी मॉम मतलब मेरी ग्रैंड मदर मेरी मॉम से बहुत प्यार करती थी। मेरे मॉम डैड एक दूसरे से स्कूल में मिले थे, पहले वो फ्रेंड्स थे पर बाद में उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया। मेरी मॉम जो कि बहुत ही ज़्यादा शरारती थी, उनके पेट में कोई बात बचती नहीं थी। मेरी मॉम ने मेरी ग्रैंड मदर को बता दिया कि वो मेरे डैड से प्यार करती हैं। फिर मेरी ग्रैंड मदर ने पता है क्या किया? वांगजी बोलता है क्या किया? विंग बोलता है मेरे मॉम डैड की शादी करवा दी, वो भी हाई स्कूल में। वांगजी बोलते क्या? विंग बोलता है हाँ, उस टाइम पर ना वो दोनों सत्रह साल के थे। वांगजी बोलते क्या सिर्फ सत्रह साल के, मतलब मुझसे भी छोटे थे? विंग बोलता हाँ तुमसे भी छोटे थे। और फिर तुम्हें पता है क्या हुआ? वांगजी बोलता क्या हुआ?
विंग बोलता है, जिस दिन उनके एग्ज़ाम ख़त्म हुए उसी दिन मेरी मॉम को पता चला कि मैं इस दुनिया में आने वाला हूँ। वांगजी बोलते क्या इतनी जल्दी? विंग बोलते हाँ इतनी जल्दी, देखो सत्रह साल की थी मेरी मॉम, उसी टाइम पे वो प्रेग्नेंट हो गई थी। मेरी मॉम वैसे तो बोलती है कि मैं कोर्ट का दिया हुआ गिफ्ट हूँ, पर मुझे नहीं लगता, क्योंकि मेरी वजह से मेरी मॉम डैड ने अपना सपना छोड़ दिया। उन्होंने वहीं पर पढ़ाई छोड़ दी और काम करने लगे। कहीं से भी कैसा भी छोटा मोटा काम मिल जाता वो कर लेते। वांगजी बोलते वीका मुझे सच में ये सुनकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। विंग बोलता हाँ वो दिन इतने बुरे थे, किसे अच्छा लगेगा सुनकर। वैसे तुम्हें पता है जब मैं इस दुनिया में आ गया तब क्या हुआ? वांगजी बोलते क्या हुआ? विंग बोलता है वो मेरे मोम डैड ने सोचा कि क्या हुआ, वो अपना सपना पूरा नहीं कर पाए तो वो मुझसे तो करवा सकते हैं ना। वांगजी बोलता है क्या? <laughs> इसका मतलब वो चाहते थे कि आप डॉक्टर बन जाओ। विंग बोलता हाँ। वांगजी बोलता है फिर? विंग बोलता है फिर क्या था, फिर मेरे मोम डैड मेरे पीछे लग गए। मैं छोटा सा था तब, तब से ही उन्होंने मुझे इतने बड़े स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया और वहाँ की फ़ीस पे करने के लिए तुम्हें पता है मेरे मोम डैड हज़ारों तरह की नौकरी करते थे, दिन रात लगे रहते थे, मुझसे अच्छे से बातें भी नहीं कर पाते थे। वो सच में बहुत मेहनत करते थे मुझे पढ़ाने के लिए। अब मैं भी बहुत पढ़ाई करता था क्योंकि मुझे पता था कि मेरे मोम डैड बहुत मेहनत करते हैं मुझे पढ़ाने के लिए, इसलिए मैं भी मेरे मोम डैड की सारी बातें मानता था अच्छे बच्चे की तरह, इसलिए वो मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। वांगजी बोलता है ओ वीका, फिर तो वो उस दिन बहुत ज़्यादा खुश हुए होंगे जिस दिन उन्हें पता चला होगा कि आप डॉक्टर बन गए। विंग बोलता है अरे हाँ उस दिन की तो पूछो मत, वो इतने ज़्यादा खुश थे कि मैं बता भी नहीं सकता। उन्होंने ना पूरे मोहल्ले में ढिंढोरा पीट दिया था कि मेरा बेटा डॉक्टर बन गया, मेरा बेटा डॉक्टर बन गया। और तुम्हें पता है उस पूरे एक महीने तक मेरा फेवरेट खाना बना था घर पे। मेरी मोम हर टाइम वही खाना बनाती जो मुझे पसंद होता। यहाँ तक कि ना वो मुझे अपने हाथों से खाना खाने भी नहीं देती थी। वांगजी बोलता है वीका तो आप खाना खाते कैसे थे? विंग बोलता है अरे मेरी मोम खुद मुझे अपने हाथों से खाना खिलाती थी। वो ना मुझसे इतना प्यार कर रही थी कि बस पूछो मत, मेरे ना नस नस में प्यार ही प्यार प्यार ही प्यार भर गया था। वो दिन सच में बहुत अच्छे थे। उसके बाद से सब कुछ ठीक हो गया था। मैंने मेरे मोम डैड को बोला था कि अब मैं काम करने लगा हूँ तो उन्हें काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अब वो आराम करेंगे और मैं काम करूँगा। पहले तो मेरे मोम डैड ने बहुत ना नुकुर की, पर फिर मैंने प्यार से उन्हें मना ही लिया। उसके बाद सब कुछ ठीक हो गया। मैंने मेरे मोम डैड का सपना पूरा कर दिया। वांगजी बोलते वीका एक बात बोलूँ, आप बुरा तो नहीं मानोगे? विंग बोलता है बोलो। वांगजी बोलता है वो मुझे पता है आपने ये काम छोड़ दिया है और किस वजह से छोड़ा है ये भी मुझे पता है, पर सच बोलूँ तो वीका आपने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। आप डॉक्टर बने क्योंकि आपके मोम डैड चाहते थे, उनका सपना था जो कि आपने पूरा भी किया, पर पूरी तरह से नहीं। एक तरह से देखा जाए तो वीका आपने उनके सपने को बुरी तरह से बिखेर कर रख दिया है।
आप खुद सोचिए एक बार, उन्होंने कितनी मेहनत की थी आपको पढ़ाने लिखाने में, आपको यहाँ तक पहुँचाने में। पर आपने आपने क्या किया वेका? आपने मॉम डैड के सपने को ऐसे बिखेर कर रख दिया, आपने अपना काम छोड़ दिया, तोड़ दिया आपने उनके सपने को। उनकी इतने सालों की की गई मेहनत बेकार गई। वेका, आप एक बार खुद सोच कर देखिए, आज अगर आपके मॉम डैड जिंदा होते और उन्हें ये पता चलता कि आपने काम छोड़ दिया, वो काम जिसके लिए आपने और आपके मॉम डैड ने कितनी मेहनत की थी, तो सोचिए ज़रा उन्हें कितना बुरा लगेगा। जितने खुश वो उस दिन हुए होंगे वो जानकर कि आप डॉक्टर बन गए, उससे ज़्यादा दुखी आज वो होंगे ये जानकर कि आप अब वो काम नहीं करते। विंग जो कि बड़ी ध्यान से वांगजी की बातें सुन रहा था और समझ भी रहा था, अब वांगजी बोलता है, मुझे पता है वेका, आपको लगता है कि आपकी ग्रैंडमा की जान आपकी वजह से गई है, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आप तो उस टाइम हॉस्पिटल में थे, किसी की जान बचा रहे थे, तो आपकी वजह से कैसे आपकी ग्रैंडमा की जान जा सकती है? वेगा, ये दुनिया है, यहाँ पे सब कुछ गॉड की मर्जी से होता है, जो आता है वो जाता भी है। कोई कोई तो अपनी ज़िंदगी अच्छे से जी भी नहीं पाता, पैदा होते ही चला जाता है, और कोई कोई तो सौ सौ साल का होने के बाद भी नहीं जाता। और आपको पता है ऐसा क्यों होता है? विंग नामे सर को हिलाता है। वांगजी बोलता है, मेरे अंकल कहते हैं कि भगवान के पास ना अच्छे लोगों की बहुत ज़्यादा कमी होती है, इसीलिए तो वो अच्छे लोगों को जल्दी बुला लेते हैं। और आप खुद देखिए, मेरे मॉम डैड कितने अच्छे थे, इसीलिए तो वो इतनी जल्दी चले गए। मैं तो उस टाइम पर कितना छोटा सा था, मेरे बारे में ना तो मेरे मॉम डैड ने सोचा ना ही गॉड ने। और रही बात आपकी ग्रैंडमा की, वो भी ज़रूर अच्छे इंसान होंगी, इसीलिए तो जल्दी चली गई, क्योंकि गॉड ने उन्हें बुलाया होगा, उन्हें जाना ही पड़ा होगा। आपको तो पता ही है, गॉड के आगे किसी की भी नहीं चलती। इसीलिए वीका, आप खुद को दोष मत दीजिए, आपकी ग्रैंडमा की जान आपकी वजह से नहीं गई है। उस टाइम तो आप अपना काम कर रहे थे, वो काम जो गॉड के सिवा सिर्फ एक आप कर सकते हो, आपके सिवा और कोई भी नहीं। और एक बात आप खुद देखिए, अगर आप उस दिन घर पे होते तो ना तो आप अपनी ग्रैंडमा की जान बचा पाते और ना ही उस इंसान की जिसकी आपने उस दिन बचाई थी। विंग बोलते क्यों? मेरा मतलब है मैं अपनी ग्रैंडमा की जान क्यों नहीं बचा पाता? वांगजी बोलता है, देखिए आपके ग्रैंडमा का टाइम पूरा हो गया था, गॉड ने उन्हें बुला लिया था, उन्हें कैसे भी करके जाना था, इसीलिए वो चले गई। अब अगर आप घर पे भी होते तो भी आप कौन सा ना गॉड से फाइट करते कि नहीं मेरे ग्रैंडमा को मैं नहीं जाने दूंगा। और अगर फाइट करते भी तो कौन सा ना आप गॉड के सामने जीत जाते, क्योंकि गॉड से तो कोई भी नहीं जीत सकता। इसीलिए विका, आप खुद को दोष मत दीजिए, आपकी ग्रैंडमा की जान आपकी वजह से नहीं की है, उनका जाना तय था, इसीलिए वो चली गई। और एक और बात विका, आपने अभी थोड़ी देर पहले मुझे समझाया था कि मेरे मॉम डैड आसमान से मुझे देख रहे होंगे और मुझे देखकर बहुत दुखी होंगे क्योंकि मैं उन्हें याद करके दुखी हूँ। तो अगर इस तरह से देखा जाए तो आपके मॉम डैड और ग्रैंडमा भी तो आपको देख रहे होंगे और वो भी इस टाइम बहुत दुखी होंगे।
खास करके आपकी ग्रैंड माँ, क्योंकि आपने अपनी ग्रैंड माँ की वजह से अपना काम छोड़ दिया और आपके मॉम डैड तो और भी ज़्यादा होंगे, क्योंकि आपने वो काम छोड़ा है जिसके लिए आपने और आपके मॉम डैड ने बहुत ज़्यादा मेहनत की थी। तो अब आप ही सोचिए कि आप अपने मॉम डैड और ग्रैंड माँ को खुश देखना चाहते हो या फिर दुखी। विंग जो कि बड़ी ध्यान से वांगजी को देख रहा था और साथ ही में बड़ी ध्यान से वांगजी की बातें सुन भी रहा था और उसे सब कुछ समझ आ रहा था कि वांगजी उसे क्या समझाना चाहता है। तो अभी विंग अपनी आंखों को कसकर बंद करता है, फिर कुछ सेकंडों बाद खोलता है, फिर वांगजी को देखता है, फिर बोलता है, हाँ वांगजी तुमने मेरे कान पका दिए हैं, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ, ठीक है। ऐसा बोलकर विंग वांगजी से अलग होता है, फिर अपने रूम में चला जाता है। वांगजी जो कि विंग को जाते हुए देख रहा था, वांगजी सोच रहा था कि क्या उसने कुछ गलत बोल दिया है, क्या उसके वीका से नाराज़ हो गए हैं, इसीलिए वो गुस्सा होकर यहाँ से चले गए हैं, क्या उसके वीका से बात नहीं करेंगे। वांगजी थोड़ा सा डर गया था, उसे बुरा लग रहा था कि अचानक से उसके वीका ऐसे उठकर चले गए। उसे लग रहा था कि शायद ज़रूर उसके वीका से नाराज़ होंगे, उससे बात नहीं करेंगे वगैरह वगैरह। खैर अब विंग को दिखाया जाता है। विंग अपने रूम में जाने के बाद बेड पे लेट जाता है और फिर एक घंटे तक इन्हीं सभी बातों को दोहराता रहता है जो जो अभी वांगजी ने बाहर उसे कही। विंग को पता है, उसे समझ आ गया है कि अभी बाहर जो भी वांगजी ने कहा वो बिल्कुल सही ही कहा है, इसीलिए अभी विंग उन्हीं सभी बातों को सोच रहा है और अब ऐसे ही सोचते सोचते विंग सो जाता है। अब सीधा दोपहर के दो बजे विंग की आंखें खुलती हैं। विंग उठता है, बड़ी प्यारी सी स्मेल। विंग उठता है बड़ी प्यारी सी स्मेल के साथ। फिर वो अपने कुछ कपड़े लेता है और शावर लेने चला जाता है। अब आधे घंटे बाद वो वापस आता है, फिर अच्छे से तैयार शैयार होके रूम से बाहर निकलता है। रूम से बाहर निकलने के बाद विंग देखता है कि सोफे पे वांगजी सो रहा है। अब विंग वांगजी के पास जाता है, फिर उसे ध्यान से देखता है। वांगजी जो कि बड़ी प्यार से सो रहा था बच्चों की तरह, और वांगजी को इतना प्यार से सोता देख विंग के फेस पे हल्की सी स्माइल आ जाती है। विंग वांगजी के सर को सहलाते हुए बोलता है, सच में ये दिखने में तो बिल्कुल बच्चा लगता है, पर बातें बिल्कुल बड़ों की तरह करता है। अब ऐसे ही कुछ देर तक वांगजी के सर को सहलाने के बाद विंग किचन में जाता है, फिर कुछ खाने को बनाता है, फिर वांगजी को उठाता है। जैसे ही वांगजी उठता है तो वो विंग का हाथ पकड़कर विंग को बोलने लगता है, वीका मुझे माफ़ कर दो, मैं आज के बाद वैसा कुछ भी नहीं बोलूँगा, मुझे पता है मैं मैं बहुत ज़्यादा बोल गया, आप मुझसे नाराज़ हो, प्लीज़ मुझसे नाराज़ मत रहिए ना, मुझसे बात करना बंद मत करना प्लीज़ वीका, मैं आज के बाद वैसा कुछ भी नहीं बोलूँगा। वांगजी से ये सारी बातें सुनकर विंग को बुरा लगता है, पता नहीं क्यों उसे अच्छा नहीं लग रहा था कैसे वांगजी रिक्वेस्ट कर रहा था उससे। वांगजी के फेस को देखकर ऐसे लग रहा था जैसे कि वांगजी अभी रो देगा। अब विंग वांगजी के फेस को अपने हाथों में पकड़ते हुए बोलता है, वांगजी मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ, चलो उठो खाना खा लो, फिर हम कहीं चलेंगे। वांगजी बोलता है, हम कहीं चलेंगे पर कहाँ पर?
विंग बोलता है, हॉस्पिटल, मैं तुम्हें छोड़ने जा रहा हूँ। वांगजी बोलता है, वीगा मुझे पता है आप मुझसे नाराज़ हो, इसीलिए आप मुझे आज ही छोड़ने वाले हो। नहीं, मैं मैं नहीं जाऊँगा, मैं कहीं नहीं जाऊँगा, मैं यहीं पे रहूँगा आपके साथ, मैं नहीं जाऊँगा। वैसे भी आप तो हीट में हो ना, और टाइम देखिए कुछ ही देर बाद अंधेरा होने लगेगा। नहीं, मैं नहीं जाऊँगा, मुझे पता मुझसे नाराज़ हो, इसलिए मुझे छोड़ के आना चाहते हो। विंग हंसते हुए बोलता है, वांग जी वांग जी वांग जी, मैं तुमसे नाराज़ बिल्कुल भी नहीं हूँ। वांग जी बोलता है, हो। विंग बोलता है, नहीं हूँ। वांग जी बोलता है, नहीं हो तो मुझे छोड़ के आने की बात क्यों कर रहे हो? विंग बोलता है, वो इसीलिए क्योंकि मुझे बाहर जाना है किसी ज़रूरी काम से, तो मैंने सोचा क्यों ना तुम्हें भी साथ के साथ छोड़ दूँ। वांग जी बोलता है, नहीं, आप आप कहीं नहीं जाओगे, यहीं पे रहोगे, वैसे भी अभी अंधेरा हो जाएगा, हम हम कहीं नहीं जाएंगे, यहीं पे रहेंगे। आपका जो भी काम हो आप कल कर लेना, आज आज कहीं नहीं जाना। विंग बोलता है, वांग जी तुम सच में बच्चों की तरह कर रहे हो। वांग जी बोलता है, मैंने बोला ना नहीं जाएंगे हम, मुझे पता है आप मुझसे नाराज़ हो इसीलिए मुझे छोड़ना चाहते हो, काम तो सिर्फ एक बहाना है। विंग बोलता है, अरे वांग जी कोई बहाना नहीं है, तुम तो जानते हो ना मेरे फ़ोन के कितने टुकड़े हो रखे हैं, मुझे फ़ोन चाहिए बहुत ज़रूरी, इसीलिए मुझे बाहर जाना है, तो बस मैंने सोचा क्यों ना मैं तुम्हें भी छोड़ दूँ। वांग जी बोलता है, नहीं आप वैसे भी ठीक नहीं हो, आप हीट में हो, तो क्या हुआ, आपने दवाइयाँ ले रखी हैं, नहीं आप कहीं नहीं जाओगे। विंग बोलता है, वांग जी तुम सच में बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो। वांग जी बोलता है, हाँ मैं हूँ। विंग बोलता है, तो तुम मानोगे नहीं? वांग जी नामे सर को हिलाता है। विंग बोलता है, देखो वांग जी मैं सच में तुमसे नाराज़ नहीं हूँ। वांग जी बोलता है, मुझे मुझे लग रहा है कि आप मुझसे नाराज़ हो। विंग बोलता है, तो मैं ऐसा क्या करूँ जिससे तुम्हें यकीन हो जाए कि मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ? वांग जी बोलता है, मुझे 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 वो मुझे आप वो। वांग जी ऐसे कर ही रहा था तभी विंग वांग जी को गले से लगा लेता है। अब विंग वांग जी के सर को सहलाते हुए बोलता है, वांग जी अब तो तुम्हें यकीन हो गया ना, मैं तुमसे बिल्कुल भी नाराज़ नहीं हूँ, मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा तुम्हारी बातों का, मुझे तो उल्टा अच्छा लगा कि तुम मुझे समझा रहे थे, वो भी बिल्कुल बच्चों की तरह। मैं सब समझ गया हूँ वांग जी, इसीलिए प्लीज़ वांग जी तुम भी समझने की कोशिश करो, मैं तुमसे नाराज़ नहीं हूँ। मुझे फ़ोन की ज़रूरत थी इसलिए मैं बाहर जा रहा था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं तुम्हें भी ले जाऊँ। वांग जी जिसके फेस पे बहुत ही प्यारे वाली स्माइल आ रखी थी, वो विंग को और कस के पकड़ लेता है, फिर बोलता है, हम्म मुझे यकीन हो गया, वैसे हम आज कहीं नहीं जाएंगे, कल जाएंगे जहाँ भी जाना है। विंग बोलता है, ठीक है तो अभी खाना खा लेते हैं, नहीं तो वो ठंडा हो जाएगा। वांग जी बोलता है, हम्म। अब ये दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, फिर साथ में बैठकर खाना खाते हैं। उसके बाद वांग जी बोलता है कि वो बर्तन साफ करेगा। विंग बोलता है, हाँ ठीक है कर लेगा। अब बेचारा वांग जी सारे बर्तनों को लेकर जाता है, फिर उन्हें धोता है। विंग सोफे पे जाके बैठ जाता है और वांग जी का इंतज़ार करता है। थोड़ी देर बाद वांग जी आता है, फिर विंग को देखता है। विंग वांग जी को देखता है, फिर बोलता है, अब तुम क्या करोगे? वांग जी बोलता है, कुछ भी नहीं। अब विंग पास ही के टेबल से रिमोट उठा लेता है और टीवी को चला देता है। वांग जी बोलता है, क्या आप मूवी देखने वाले हो फिर से? विंग बोलता है, हाँ। वांग जी बोलता है, मैं भी देखूंगा। विंग बोलता है, ठीक है। अभी ये दोनों साथ में बैठ के मूवी देखते हैं सात बजे तक। उसके बाद ये दोनों खाना बनाते हैं एक दूसरे से बातें करते हुए।
फिर साथ में बैठकर खाते हैं। फिर विंग जो है वो बर्तनों को साफ़ करता है। उसके बाद ये दोनों अपने अपने रूम में चले जाते हैं। अब रात के ग्यारह बजे विंग के साथ फिर से वही सब होने लगता है जो कल रात को हो रहा था। अब विंग उठता है, मेडिसिन लेता है, खुद को इंजेक्शन लगाता है, उसके बाद शावर लेता है, फिर रूम में आके सो जाता है आराम से। अब सुबह का सीन दिखाया जाता है। विंग उठता है प्यारी सी स्माइल के साथ। उसके बाद वो अपना मॉर्निंग रूटीन कंप्लीट करता है, फिर रूम से बाहर आता है और वांगजी के रूम की तरफ देखता है। फिर वो सोचता है कि क्या उसे वांगजी को उठाना चाहिए या फिर नहीं। अब वो सोचता है कि चलो थोड़ी देर और सोने देते हैं। अब विंग किचन में जाता है, फिर खाना बनाता है। अब खाना बनाने के बाद विंग खाने को टेबल पे लगाता है, फिर वांगजी के रूम की तरफ जाता है उसे उठाने के लिए। विंग जैसे ही डोर नॉक करने वाला होता है, डोर अपने आप खुल जाता है। विंग अपने सामने खड़े हुए वांगजी को एक प्यारी सी स्माइल के साथ बोलता है, मैं तुम्हें उठाने आ रहा था, जल्दी करो, खाना बन गया है। वांगजी विंग को मॉर्निंग विश करता है और फिर विंग के साथ आ जाता है खाना खाने के लिए। अब ये दोनों साथ में खाना खाते हैं। अब खाना खाने के बाद विंग खड़ा होता है, सारे बर्तनों को उठाता है और किचन में जाने से पहले वांगजी को बोलता है तैयार होने के लिए। वांगजी पूछता है क्यों, तो विंग बताता है कि वो उसे जियांग हॉस्पिटल छोड़ने जाएगा। ये सुनकर के वांगजी का मुंह उतर जाता है। उसे पता नहीं क्यों बुरा लगता है, उसका मन कर ही नहीं रहा था जाने का, उसके दिल में दर्द हो रहा था। वो बस विंग के साथ रहना चाहता था। उसे नहीं पता कि वो विंग से प्यार करता है या फिर नहीं। उसे बस इतना पता है कि उसे विंग पसंद है और उसे अगर बोला जाए कि विंग से शादी कर लो तो वो कर लेगा। उसके साथ कुछ ऐसा हो रहा है, उसे नहीं पता कि उसे प्यार है या फिर नहीं, और उसे अभी विंग के साथ रहना अच्छा लग रहा है, तो बस अभी वो विंग के साथ रहना चाहता है, उसे छोड़कर नहीं जाना चाहता, इसलिए उसे अभी बुरा लग रहा है। खैर अब वांगजी जाता है अपने रूम में, फिर शावर वगैरह लेता है और अपने वाले कपड़े पहन लेता है, विंग वाले धोके सुखा देता है। उसके बाद वांगजी बाहर आता है और फिर विंग को देखता है। विंग जो कि सोफे पर बैठा हुआ है पहले से ही तैयार होकर के और वांगजी का इंतज़ार कर रहा है। अब वांगजी को देखने के बाद विंग खड़ा होता है और फिर वांगजी को बोलता है तैयार हो गए? वांगजी बोलता है हाँ। विंग बोलता है देखो एक बार ना अच्छे से अपना रूम चेक कर लो, कहीं तुम अपना कुछ सामान यहाँ पर भूल ना जाओ। वांगजी बोलता है मैं अपने साथ कुछ लेकर ही नहीं आया था। विंग बोलता है पक्का ना? वांगजी बोलता है हाँ। विंग बोलता है ठीक है तो चलो। अब विंग आगे आगे चलने लगता है। वांगजी धीरे धीरे विंग के पीछे पीछे चलने लगता है। वांगजी का दिल तो भारी और भारी और ज़्यादा भारी होता जा रहा था। उसका दिल कर ही नहीं रहा था यहाँ से जाने का, पर फिर भी उसे जाना तो होगा ना, बस इसीलिए वो ना चाहते हुए भी अपने कदमों को आगे बढ़ा रहा था। खैर अब थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है। विंग और वांगजी गाड़ी में बैठे हुए थे। विंग जो था वो ड्राइव कर रहा था और वांगजी विंग के साइड पे बैठा हुआ था और बस विंग को ही देख रहा था। अब एक घंटे बाद विंग गाड़ी रोकता है और वांगजी को बोलता है थोड़ा रुकने के लिए। वांगजी पूछता है क्यों, तो विंग बोलता है कि उसे जो है अपने लिए एक नया फ़ोन ख़रीदना है। तो वांगजी बोलता है, ठीक है, वो भी उसके साथ चलेगा। विंग बोलता है, नहीं, तुम यहीं पर रुको, बाहर धूप हो रखी है। वांगजी बोलते हैं, नहीं, मैं भी आपके साथ चलूँगा। विंग बोलते नहीं ना। वांगजी बोलते हैं, प्लीज़। विंग बोलता है, देखो वांगजी, मैं जल्दी आ जाऊँगा। वांगजी बोलता है ठीक है। विंग स्माइल करता है और गाड़ी से निकल जाता है। अब थोड़ी देर बाद विंग आता है। वांगजी बोलता है, ले लिया? विंग बोलता है हाँ। वांगजी बोलता है, मैं देख सकता हूँ। विंग बोलता है हाँ ज़रूर। ऐसा बोल करके विंग वो फ़ोन का छोटू सा बैग वांगजी के हाथों में दे देता है। वांगजी उस बैग के अंदर झाँकते हुए बोलता है, एक मिनट वीका, आप तो चार चार फ़ोन लेकर आ गए हो, क्या ये गलती से लाए हो या फिर जानबूझकर? विंग बोलता है, शायद जानबूझकर लाया हूँ। वांगजी बोलता है, आप चार फ़ोन का क्या करोगे, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपकी फ़ोन तोड़ने की आदत है? विंग हंसते हुए बोलता है, ऐसा तुम बोल सकते हो। वांगजी बोलता है, मतलब सच में? विंग स्माइल कर देता है। वांगजी बोलता है, इसका मतलब वीका आपको गुस्सा बहुत ही ज़्यादा आता है, तब तो मुझे आपसे डर के रहना पड़ेगा, है ना? विंग बोलता है, जैसा तुम चाहो। वांगजी बोलता है, ओ, आप किसी भी सवाल का सीधा सीधा जवाब नहीं देते। विंग बोलता है, ठीक है, अब से दूंगा। वांगजी बोलता है, सच में? विंग बोलता है, हाँ। अब यहाँ से सीधा एक घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है। ये दोनों हॉस्पिटल पहुँच गए थे। वांगजी जो कि अभी गाड़ी में बैठा हुआ है, विंग जो कि सीट बेल्ट खोल रहा है, वांगजी ने ऑलरेडी खोल दिया है और वांगजी जो है वो विंडो से बाहर देख रहा है हॉस्पिटल को। और अब जाकर वांगजी को याद आता है कि इस हॉस्पिटल में तो उसके शिचैन का एडमिट है। अब वांगजी विंग को न तो हाय बोलता है और न ही बाय, वो सीधा दरवाज़ा खोलता है और भाग जाता है। विंग जो कि वांगजी को बोलता रह जाता है, अरे वांगजी कहाँ जा रहे हो, रुको तो, मेरे साथ चलना। पर वांगजी नहीं तो सुनता है नहीं रुकता है, वो सीधा अपने शिचैनका से मिलने जाता है। और विंग वो अपने सर को नाना में हिलाता है, फिर बोलता है, सच में बच्चा ही है, एक्साइटेड हो गया होगा चैंग से मिलने के लिए। अब विंग गाड़ी से बाहर आता है और सीधा फेंगमियान से मिलने जाता है। फेंगमियान जो कि आराम से बैठे किसी से फ़ोन पर बातें कर रहे थे। अब जैसे ही फेंगमियान विंग को देखता है तो वो उठता है, फ़ोन को टेबल पर रखता है, सीधा विंग के पास भागता है और उसे हग कर लेता है और फिर बोलता है, वो वो शियांग, क्या सच में ये तुम हो? विंग बोलता है, हाँ सर, ये मैं ही हूँ। फेंगमियान जो कि रोने लगा था, वो बोलते है, क्या तुम मुझसे मिलने आए हो? विंग बोलते नहीं, मैं तो आपसे पूछने आया हूँ, क्या अभी भी मेरे लिए यहाँ पर जगह खाली है? फेंगमियान बोलता है, हम्म है, हमेशा रहेगी और ये पूरा हॉस्पिटल ही तुम्हारा है। ये सुनकर विंग हंसता है, फिर बोलता है, सर ऐसा मत बोलिए, अगर ये चैंग ने सुन लिया तो आपसे नाराज़ हो जाएगा। फेंगमियान बोलता है, चैंग के बारे में तो बात ही मत करो, वो तो एक नंबर का गधा है, पूरा का पूरा अपनी माँ पे गया है, उसे गुस्सा करने के अलावा और कुछ आता ही नहीं है। विंग बोलता है, सर वो एक अच्छा Doctor है। फेंगमियान बोलता है, वो सब छोड़ो, तुम मुझे ये बताओ, तुम क्या फिर से यहाँ पे काम करने वाले हो? विंग बोलता है, हाँ। तो ओके गाइज, आज के लिए इतना ही। आपको स्टोरी जैसी भी लग रही हो कमेंट में बताना और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और जो भी मेरे चैनल पे नया हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाना। तो अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखना। Bye bye.